नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Vindhya Times में। मैं हूं आपके साथ स्वाति। सतना के कोटर थाना क्षेत्र अंतर्गत बारहवीं की छात्रा के साथ गांव का ही एक लड़का आनंद शुक्ला ने छेड़खानी करते हुए अश्लील हरकत की है। आपको बता दें, बीते सोमवार को जैसे ही स्कूल की छुट्टी हुई तो पहले से छेड़खानी व अश्लील हरकतें करने की फिराक में बैठा युवक अश्लील हरकतें करने लगा। छात्रा द्वारा जब इसका विरोध किया गया और अपने भाई को इसकी सूचना दी गई कि भाई के साथ आरोपी युवक ने मारपीट करना शुरू कर दिया और गाली गलौज करने लगा। आपको बता दें, छात्रा के भाई पर लाठी डंडे से कई बार हमला भी किया, जिससे छात्रा के भाई के सिर पर चोट लग गई और वह बेहोश हो गया। जब भाई को लहूलुहान हालत में देखा तो छात्रा अपने भाई को बचाने के लिए दौड़ी और आरोपी युवक ने छात्रा के ऊपर भी लाठी से प्रहार कर दिए, जिससे छात्रा के हाथ पैर में गंभीर चोट लगी है। वहीं आरोपी युवक छात्रा और उसके भाई को बीच बाजार में बेदम पिटाई करता रहा। इसके बावजूद लोग तमाशबीन बने देखते रहे। कुछ देर में जब छात्रा के परिजन व वरिष्ठ नागरिक आए और उन्होंने बीच बचाव किया, जिसके बाद पुलिस थाना कोटर ने छात्रा की शिकायत पर आरोपी युवक आनंद शुक्ला के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली है। पीड़ित छात्रा ने पुलिस को बताया कि आरोपी युवक आनंद शुक्ला उसको महीने भर से परेशान कर रहा था और धमकी दे रहा था कि यदि घर वालों को बताया तो तुझे और तेरे भाई को जान से खत्म कर देंगे। वहीं इस पूरी घटना से डरी सहमी छात्रा ने किसी को कुछ भी नहीं बताया। युवक की हरकतों पर जब अंकुश नहीं लगा तो छात्रा ने अपनी दादी से पूरी बात बताई। आपको बता दें, पीड़ित छात्रा और गंभीर रूप से घायल भाई रोहित सिंह का जिला अस्पताल सतना में उपचार चल रहा है।
उस दिन घटना स्थल पर आपके साथ क्या क्या हुआ?
उस दिन जब मैं स्कूल से बाहर निकली तो वो आनंद शुक्ला आया और मुझे मतलब मेरे साथ छेड़खानी कर रहा था और बोला कि नंबर दो ये है, वो है, धमकी दे रहा था कि न दोगी तो जान से मार दूँगा, ऐसा वैसा है। फिर मैं अपने भाई को साइड में जाकर अपने भाई को बुलाई तो मेरा भाई उसको आया तो समझा रहा था कि ऐसा वैसा मत करो तो वो उसको गाली देने लगा और अपने बाइक से डंडा उठाकर उसके सर पे तेज़ से वार कर दिया और उसका सर फट गया। तब मैं उसके सर से खून निकल रहा तो मैं देखी तो मैं उसको बचाने के लिए गई तो उसने मेरे ऊपर भी दो तीन डंडे मतलब हाथ पैर में मारा तो मेरे भी चोट लग गई। और फिर जब पब्लिक इकट्ठा हुई तो वो धमकी देकर कि जान से मार दूँगा, भाग गया वहाँ से। और मेरा भाई डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में एडमिट है।